कॉमन रीजन है चाती में गांट होने का उन औरतों के अंदर जो बच्चों को दूद पिला रही होती है इनके अंदर अगर दूद पिलाने की टेक्नीक ठीक नहीं होती तो बच्चे के मुझ के द्वारा इंफेक्शन चाती के अंदर चला जाता है और उससे दूद की गांट बन जाती है जिसको गैलिक्टोसील भी कहते है अगर ये चाती की गांट जल्दी पकड में आ जाए अर्ली स्टेजेज में पकड में आ जाए तो हम इसका सिरफ दवाई के द्वारा ट्रीटमेंट किया जा सकता है ये अल्ट्रसाउंड से डाइगनोसेज हो जाता है ऐससा इसका और हम दवाईयों से इसका इलाज कर सकते हैं बट अगर इसमें दूद इघटा होके इसके चारों तरफ एक वाल सी बन गई है या फिर ये इनफेक्ट हो गया है और ये एक फोडा बन गया है तो इसका चीरा देके इलाज किया जाता है ड्रेनेज की जाती है जो एक छोटा सा ओपरेशन है